नमस्कार आपका प्रिय मित्रों, स्वागत है। आज हम बात करने वाले हैं मनुष्य के सोने बाद उसकी आत्मा कहां जाती है। आपके और हमारे मन में बहुत सारे सवाल उठते रहते हैं। उन्हीं में एक सवाल यहां आता है कि सोने के बाद आत्मा कहां जाती है। जब हम रात में सोते हैं तो उस समय आत्मा का क्या होता है? क्या वह शरीर में रहती है या फिर कहीं और चली जाती है? और भी ऐसे कई सारे सवाल होते हैं जिनका जवाब इंसान जानना चाहता है, क्योंकि हर कोई चाहता है वह अपने बारे में सब कुछ जाने। और जब आत्मा की बात आती है तो लोग इसके प्रति ज्यादा जिज्ञासु हो जाते हैं। वह जानना चाहते हैं कि आखिर हम इसके बारे में कैसे जान सकते हैं। बहुत सारे लोग तो ऐसे होते हैं जो साधु संत की मदद लेते हैं और उनसे जाकर इस बारे में बात करते हैं, क्योंकि आपने देखा होगा आज के समय में आपको बहुत सारे ऐसे बाबा मिल जाएंगे जो आत्मा के रहस्य समझाते हैं। वे इसके बारे में आपको विस्तार से बताते हैं। पर यदि आप जानना चाहते हैं कि सोने के बाद हमारी आत्मा का क्या होता है, तो आज हम आपको इस बारे में अच्छी तरह से बताएंगे, क्योंकि हर मनुष्य के मन में यह जिज्ञासा होती है कि वह इसके बारे में हर बात जाने, क्योंकि उसे हर बात जानने का हक होता है। तो आज हम आपको बताएंगे कि सोने के बाद हमारी आत्मा कहां जाती है और यह किस तरह काम करती है, जिससे आपको पता लग जाएगा कि आखिर यह जाती कहां है। आगे बढ़ने से पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो कृपया सब्सक्राइब करें। नींद और आत्मा का संबंध मनुष्य के देह से जुदा है। आज हम इनके संबंध के बारे में बात करेंगे। तो यह बिल्कुल ही सीधा साधा है, क्योंकि जब हमें नींद आती है तो हमारा शरीर सो जाता है, पर उस समय हमारी आत्मा नहीं सोती है, ना ही हमारा मस्तिष्क सोता है। वे हमेशा क्रिया करते रहते हैं, जिसकी वजह से कभी-कभी हमें सोते हुए ऐसा आभास होता है जैसे हमें कोई छू रहा है, या फिर हम कहीं ऐसी जगह पर गए हैं जो बहुत ही अनोखी और अनजान सी है। और यह सब उसी वजह से होता है क्योंकि उस समय हमारी आत्मा उस जगह पर स्थित होती है, यानी कि सोने के बाद हमारी आत्मा शरीर से निकलकर क्रीड़ा करने के लिए कहीं और चली जाती है और सिर्फ हमारा शरीर यहां पर रह जाता है। अब आपके मन में यह भी सवाल आया होगा कि अगर आत्मा शरीर से निकल जाती है तो फिर यह शरीर मरता क्यों नहीं? क्योंकि उस समय हमारा शरीर निद्रा अवस्था में होता है, न कि मृत अवस्था में। जब शरीर से आत्मा निकलती है तो वह भ्रमण करके वापस आ जाती है, पर जब मरने के बाद शरीर से आत्मा निकलती है तो वह शरीर में वापस नहीं आती है, क्योंकि उस समय उसकी यह शक्ति क्षीण हो जाती है, क्योंकि आत्मा को भी कुछ शक्तियां प्राप्त होती है जिस वजह से वो यह कार्य आसानी से कर पाती है। इसी कारण से आप लोगों ने देखा होगा कि आप सपनों में ऐसी ऐसी चीजों का अनुभव करते हैं जो आपने कभी भी देखी हुई नहीं होती।
आप कभी-कभी ऐसी जगह पर पहुंच जाते हैं जो आपके लिए किसी कल्पना से कम नहीं होती है, और यह सब इसी वजह से होता है कि उस समय हमारी आत्मा उस स्थान पर मौजूद होती है। जब हमारी अचानक आंख खुलती है तो वो बहुत ही तीव्र गति से हमारे शरीर में वापस लौट आती है, यानी कि हमारी आंख खोलने से पहले हमारी आत्मा शरीर में प्रवेश कर जाती है, जिससे हमें ये लगता है कि यह एक सपना था और फिर हम दोबारा से सो जाते हैं।
आत्मा का परमात्मा से मिलन कैसे होता है? जो व्यक्ति बहुत ज़्यादा थक हार कर सो जाता है तो उस समय उसे बहुत ही अजीब अजीब चीज़ें दिखाई देती है और कभी कभी तो आत्मा परमात्मा से मिलने पहुँच जाती है। तब हमें ऐसा प्रतीत होता है कि हमारी मृत्यु हो चुकी है और हम भगवान के पास आ गए हैं। हम उन्हें साक्षात देखते हैं, जिससे हमें काफ़ी सुकून महसूस होता है, क्योंकि सोने के बाद हमारा शरीर बिल्कुल मृत की तरह हो जाता है और कई बार तो उस व्यक्ति को जगाने पर भी वो जाग नहीं पाता है, क्योंकि उस समय उसकी आत्मा बहुत दूर जा चुकी होती है, जिसकी वजह से इंसान काफ़ी देर के जाग पाता है। आप लोगों ने भी कभी ऐसा महसूस किया होगा कि आपने सपने में अपने इष्ट देवता को देखा होगा, उनसे बातें की हो या फिर आपने अपनी परेशानियों को उनको बताया हो, वो आपको दर्शन दे रहे हैं और आप उन्हें देख रहे हैं। कई सारी ऐसी और प्रक्रिया होती है जो आपके लिए बहुत ही अनमोल तथा आश्चर्यजनक होती है। आप ये सोचते हो कि आप अब यही रहे और बस इन्हीं देवताओं को देखते रहे, पर यह सब आपकी आत्मा कर रही होती है। आपका शरीर तो आपके बिस्तर पर होता है, पर आपकी आत्मा ईश्वर के पास पहुँच जाती है। लेकिन उस समय हमारा मस्तिष्क हमें यह संदेश देता है कि अभी हम जिंदा हैं और यह हम सिर्फ सपना देख रहे हैं, जिस वजह से हमारी एकदम आंख खुल जाती है और हम वहां से लौटकर आ जाते हैं। तब हमें ऐसा महसूस होता है कि काश हम थोड़ा और समय उन्हें सुन लेते तो कितना अच्छा होता। आप फिर उसी सपने को देखने के लिए दोबारा सो जाते हैं, पर वो सपना आपको दोबारा आता नहीं है, क्योंकि उस समय आपकी आत्मा कहीं भी नहीं जा पाती है और इस वजह से ऐसा कुछ हो नहीं पाता है। आप उस जगह पर नहीं पहुंच पाते हैं जहां आपको जाने का मन करता है। वो सिर्फ तभी हो सकता है जब आपकी आत्मा चाहे। आइए अब हम जानते हैं कि सपनों के बारे विज्ञान क्या कहता है। अगर हम विज्ञान की बात करें तो विज्ञान इस बारे में बहुत सारी बातें कहता है, क्योंकि उसने कई सारे एक्सपेरिमेंट किए हैं जिनके आधार पर वैज्ञानिकों ने सपनों का रूप बताया है कि जब हम सोते हैं तो हम उन्हीं स्थानों पर पहुंचते हैं जो कि हमारा पूर्व जन्म हो सकता है या फिर हमारे आने वाले कल से जुड़ी होती है, या फिर हम कभी उन व्यक्तियों से मिलते हैं जो काल्पनिक होते हैं, और ऐसा सिर्फ इस वजह से होता है, ये सिर्फ होता है जब उस समय हमारी आत्मा उस स्थान पर वास्तव में मौजूद होती है। इसी वजह से वैज्ञानिक आविष्कारों में और साहित्य आविष्कारों में इनकी अहम भूमिका होती है, क्योंकि यह सब इंसान सोते हुए देखता है और उन्हीं क्रियाओं को वो अपने जीवन में उतारकर सफल बनाता है। जब तक हम किसी चीज को देखते नहीं हैं तब तक हम उसे कर नहीं सकते हैं, और यह सब हमारी आत्मा हमसे करवाती है। इसका एक उदाहरण है नील बोहर की परमाणु संरचना, जिन्हें उन्होंने सपने में देखकर पूरा किया है। तो हम इस बात से अंदाजा लगा सकते हैं कि सोने के बाद हमारी आत्मा भ्रमण पर जाती है, वो हमें उन चीजों का आभास कराती है जो हमारे पूर्व जन्म या फिर इस जन्म से संबंध रखती है, या फिर वो हमें नई जगह पर भी ले जाती है, ऐसी ऐसी चीजों से मिलवाती हैं जिन्हें हम अपनी जिंदगी में ला सके, क्योंकि आत्मा चाहती है कि इंसान उन चीजों को अपनी जिंदगी में अपनाए, और इसी वजह से ऐसा कुछ उस मनुष्य के साथ होता है।
इसीलिए विज्ञान भी मान चुका है कि हाँ, सोने के बाद आत्मा शरीर से निकलकर भ्रमण पर जाती है, क्योंकि कई सारे ऐसे उदाहरण हमें देखने को मिल जाते हैं और विज्ञान ने भी इस पर कई सारी रिसर्च की है, तब जाकर उन्होंने इस पर यह टिप्पणी की है, सोने के बाद हमारी आत्मा और भ्रमण करने जाती है। अब इस बारे में बात करते हैं कि सोने के बाद मनुष्य की आत्मा वाकई में कहीं जाती भी है या नहीं, या फिर एक सिर्फ लोगों का भ्रम है। क्योंकि अगर हम श्रीमद् भगवत गीता की बात करें तो उसमें भगवान श्री कृष्ण ने अर्जुन को उपदेश देते समय बताया गया है कि मनुष्य के आत्मा की कोई गति नहीं होती है। गति तो मनुष्य का मन करता है, जिसकी वजह से हम जो कुछ भी देखते हैं वो मन के भ्रम की वजह से होता है, और आत्मा हर जगह विद्यमान है। जिस वजह से हम यह नहीं कह सकते हैं कि आत्मा कहीं जाती है, क्योंकि वो तो सब जगह पर पहले से ही मौजूद होती है। पर अगर हम विज्ञान की माने तो आत्मा सोने के बाद भ्रमण पर चली जाती है। अब इन दोनों बातों में कितनी सच्चाई है, यह बात तो सिर्फ वही व्यक्ति जान सकते हैं जिन्होंने इस पर एक्सपेरिमेंट किए हैं। पर आज की दुनिया में विज्ञान ही सबसे आगे चल रहा है, पर हम श्रीमद् भगवत गीता की बात को भी झुठला नहीं सकते हैं, क्योंकि उसमें जो लिखा है वो भी सच है। तो इसका मतलब कि सोने के बाद आत्मा कहीं नहीं जाती है, बल्कि हमारा मन ही गति करता है, जिसे विज्ञान अपनी भाषा में कहता है कि आत्मा सोने के बाद भ्रमण पर चली जाती है, जिसकी वजह से इंसानों को नए नए सपने देखने को मिलते हैं। मित्रों, आज की प्रस्तुति में बस इतना ही, फिर मिलते हैं अगले वीडियो में। तब तक के लिए सभी मित्रों को धन्यवाद।